बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Fooddish पे आज हम एक बहुत मज़े का और सिंपल सा paratha बनाने जा रहे हैं जो कि आप इजीली बना सकते हैं sehri में। ये है garlic pratha. इसके लिए मैंने half cup मैदा और half cup पानी लेकर एक चुटकी मीठा सोडा डाल के इसको रख दिया था बीट करके। और उतनी देर में मैंने ये जो वेजिस मुझे थोड़ी सी इसके लिए चाहिए थी सब्ज़ियाँ, वो मैंने काट ली। तो उतनी देर इसको मैंने स्टे दे दिया, तकरीबन 5 मिनट मुझे लगे ये छोटी छोटी वेजिस काटने में। तो अब हम इसमें जो है वो ये डाल देंगे chili powder, नमक और oregano. ये हाफ़ हाफ टी स्पून मैंने लिया है, half teaspoon chilli, half teaspoon salt और हाफ़ टी स्पून oregano leaves, ये इसमें ऐड कर दिए हैं। और इसके अलावा ये मैंने छोटी छोटी थोड़ी थोड़ी वेजीज ली हुई हैं। गार्लिक है चॉप्ड, एक एक clove मैंने ले लिया था। थोड़ी सी एक टेबल स्पून के करीब शिमला मिर्च है बारीक कटी हुई, एक टेबल स्पून के करीब जो है वो टमाटर है बारीक कटा हुआ, और एक सब्ज़ मिर्च मैंने छोटी सी काट ली थी बारीक बारीक। और इसके अलावा सब्ज़ धनिया है एक टेबल स्पून। ये वेजीज़ जो हैं आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं, मैंने इसलिए ऐड नहीं किया क्योंकि गार्लिक जो है उसका फिर टेस्ट नहीं आता और मुझे गार्लिक फ्लेवर जो है वो अच्छा लगता है। capsicum भी जो है, शिमला मिर्च भी आप स्किप भी कर सकते हैं और इसके अलावा जो है आप आ, कोई और अगर ऐड करना चाहें तो वेजिटेबल वो भी ऐड कर सकते हैं। पैन को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और हल्का सा इसको ग्रीस भी किया है। आ, इसके बस मैं थोड़ा सा गर्म होने का वेट करूँगी और फिर हम ये मिक्सचर जो है वो इसके ऊपर डाल देंगे। ज़्यादा ऑयल नहीं मैंने नीचे लिया क्योंकि फिर ज़्यादा हैवी हो जाता है और आपको पता है फिर ज़्यादा ऑयल अच्छा नहीं होता है। तो ये मिक्सचर जो है ये मैंने half cup का जो मिक्सचर है ना, ये एक सर्विंग के लिए यानी एक बंदे के लिए, वन पर्सन के लिए काफ़ी होगा। दो छोटे पराठे बन जाएंगे, चाहें तो बड़ा भी बना सकते हैं, वो ज़रा पलटने में होती है मुश्किल उससे। ये मैंने हाफ़ का पहले बना लिया था, हाफ़ ये मैंने अब डाल के बैटर जो है वो इसको पोर कर दिया और इसको फैला लिया अच्छे तरीके से। अब हम इसको थोड़ा टाइम देंगे कि थोड़ा स्टेबल हो जाए, फिर इसके ऊपर ऑयल लगाएंगे और इसको पलट लेंगे। Sehri में ये बहुत इजीली बन जाएगा और जिन लोगों को फ्लेवर पसंद है आप इसको catchup के साथ, दही के साथ, raita के साथ, किसी भी चीज़ के साथ इसको सर्व कर सकते हैं और ये ज़्यादा हैवी नहीं लगेगा आपको क्योंकि इसमें ऑलरेडी वेजिटेबल्स ऐड हुई हुई हैं। तो इसका देखें कलर चेंज हो रहा है और इसकी जो वेजिस के कलर हैं, सब्जियों के कलर हैं, वो भी हमें अच्छे से नज़र आ रहे हैं। हल्का सा ऑयल मैंने पोर किया है और इसको मैं पलट लूँगी। ओहो, ये तो हाथ ही नहीं आ रहा। ओ चलें जी, थोड़ा सा मेरा paratha जो है वो ज़ख्मी हो गया है और इस तरह हो जाता है इस तरह के कामों में। छोटे मोटे फेलियर्स तो फिर चलते रहते हैं कुकिंग में। मैं इतना टेंशन नहीं लेती उनकी, आप भी नहीं लिया करें। अब हम दूसरी तरफ से इसको, इसके पकने का इंतज़ार करेंगे और इसको दबा दबा के इस तरह से सेकते जाएंगे। ऑयल ज़्यादा नहीं, आप देख रहे हैं मैंने लगाया, क्योंकि अगर इसको sehri में बना रहे हैं या आप चाय के साथ इसको लेना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा ऑयली अच्छा नहीं लगेगा। वो जो पीस था थोड़ा तंग कर रहा, उसे मैंने अलग कर दिया, चिड़ियों का हिस्सा निकल आएगा उसमें से। परिंदों को ज़रूर, जो भी आपकी बची हुई घर में रोटी नान कुछ भी होता है वो परिंदों को बारीक तोड़ के आप ज़रूर डाला करें। मेरे कौवे तो ब्रेड बहुत शौक़ से खाते हैं, मेरे कौवे मतलब जो मेरी छत पे आते हैं, तो मैं स्पेशली उनके लिए ब्रेड ख़रीद के लाती हूँ, बारीक बारीक तोड़ के जो है ना वो पीसेस करके वो भी डाल देती हूँ। ये सदका जारिया होता है, आप ज़रूर किया करें। कोई भी रिज़्क जो है उसे वेस्ट ना करें, बल्कि परिंदों को डाल के सवाब भी कमाएं और रिज़्क की बेहुरमती होने से बचाएं। अच्छा जी, ये बन रहा है मेरा ऑस्ट्रेलिया का नक्शा और ये जल्दी से अभी फ्राई हो जाएगा। कलर इसका आप देखें गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तो ये हमारे लिए बस पक के फिर रेडी हो जाएगा। और इसको चाय के साथ ले लें, दही या raita के साथ ले सकते हैं आप, जितना क्रिस्पी चाहें आप कर सकते हैं इसको। मैं बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं कर रही अभी, मे बी छोटा जो मेरा बेटा है वो इसको पसंद करे। मैंने आज फर्स्ट टाइम ही इसको ट्राई किया है वैसे, तो I hope कि अच्छा बनेगा। लीजिए जी, हमारा paratha रेडी है। आपको अच्छा लगेगा, ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।